हेलो एवरीवन, आज फिर एक बच्चे ने, रोजी प्रवीण ने ये क्वेश्चन पूछा है जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपके पास भी कोई अगर ऐसा अच्छे लेवल का क्वेश्चन है तो आप भी पूछ सकते हो। ये थोड़ा सा लॉजिकली क्वेश्चन था ज़रूर, ठीक है ना। तो आप मेरे टेलीग्राम maths with jay singh में पूछ सकते हो, ठीक है ना। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप इसे समझने की कोशिश करो। मैं हिंदी में पढ़ देता हूँ, इंग्लिश वाले देख लें, ठीक है ना। कह रहे हैं कि एक आदमी के पास एक कोनिकल कैन है, कोन के शेप में, शंकु के आकार के शेप में, अ, मैं इसका फिगर भी बनाते चलता हूँ, ठीक है ना। कैन है, ठीक है, जिसका आधार का रेडियस जो है, आधार का जो रेडियस है वो 16 है, ठीक है ना। मैं यहाँ पे कर देता हूँ रेडियस 16। ये जो होती, ये जो है हाइट है, परपेंडिकुलर वाली हाइट, थोड़ी सी टेढ़ी फिगर बन रही है तो उसके चक्कर में नहीं रहिएगा, ठीक है ना। और कह रहा है कि जो कम्प्लीटली मिल्क से फिल्ड है, ठीक है। यहाँ पे एक बात ध्यान देना कि बेस रेडियस 16 है, यानी कि इसका बेस पे टिका हुआ है, ठीक है ना। ये टेढ़ा मेढ़ा नहीं होगा। अ, मुझसे तो वैसे टेढ़ा बन गया था, आप उसको समझते रहना। चलो अभी सीधा बन गया है, ठीक है। इसका रेडियस कितना है, 16। कह रहा है कि इसका जो लेटरल सरफेस एरिया है, देखो भाई लेटरल सरफेस एरिया तो कोन में होता ही नहीं है। कोन में क्या होता है, कर्व सरफेस एरिया। तो लेटरल सरफेस एरिया और कर्व सरफेस एरिया एक ही होता है, हम उसको कर लेते हैं। लेटरल सरफेस एरिया आपका दिया हुआ है पाई आर एल की वैल्यू 320 पाई, कितना दिया हुआ है, 320 पाई, ठीक है। वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, कर्व पृष्ठ का क्षेत्रफल, ठीक है ना। Due to leak in the bottom, नीचे पेंदी में छेद है और उससे मिल्क जो है लीक हो रहा है, बह रहा है, और बहने की दर क्या है, 36 पाई सेंटीमीटर क्यूब प्रति मिनट, ठीक है ना। तो 12 मिनट बाद लेवल क्या हो जाएगा, एक बात बताना है कि अगर ये मिल्क से भरा हुआ है, ठीक है ना, पूरा मान लेते हैं इतना भरा हुआ है, तो जब यहाँ से छेद है और मिल्क जब यहाँ से बाहर निकलेगा तो ये वाटर लेवल धीरे धीरे घटेगा, ठीक है ना। तो 12 मिनट बाद मान लेते हैं कि इतना हो गया वाटर लेवल, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से एक कोन बनेगा और ये वाला कोन हमें काट के निकालना होगा और हमें हाइट ये वाली निकालनी होगी। कौन सी, हमें हाइट ये नीचे वाली निकालनी होगी। इस बात को ध्यान देते रहिएगा, ठीक है। तो चलो हम इस क्वेश्चन को लगाते हैं। तो 12 मिनट बाद जो है स्टार्टिंग से इसका जो हाइट है, वाटर लेवल क्या होगा, मिल्क का लेवल। तो चलो यहाँ पे दिया हुआ था पाई आर एल की वैल्यू 320 पाई, तो पाई से पाई कट जाएगा। रेडियस आपका दिया हुआ है 16, तो एल की वैल्यू जो है आपकी 20 आ जाएगी। और एल क्या होता है, तिर्यक ऊंचाई। अगर आप यहाँ पे ट्रिपलेट लगाओगे तो 20 16 तो ये आ जाएगा आपका 12, या तो पाइथागोरस थ्योरम से आप निकाल लेना। कैपिटल एच की वैल्यू आ गई आपकी 12, ठीक है, क्लियर है ना, जो बड़े वाले कोन है, ठीक है। वाटर लेवल मान लेते हैं कि यहाँ तक हो गया, ठीक है, तो ऊपर भी फिर से एक कोन बन रहा है। इतना क्लियर है। चलो आगे की बात हम बता देते हैं इसमें। भाई ऊपर वाले अगर कोन का हम, अ, वॉल्यूम निकालना चाहें, ठीक है, तो ऊपर वाला कोन क्या है, इतना मिल्क बह गया है और बह कितना गया है, देखो हम ऊपर वाले कोन स्मॉल we की वैल्यू लिखना चाहते हैं, 36 पाई एक मिनट में बह रहा है और 12 मिनट में इतना बहेगा, ठीक है। कैपिटल वी की वैल्यू मतलब पूरा जो बड़ा वाला कोन था स्टार्टिंग में उसका आयतन कितना था भाई, आयतन होता है एक बटे में तीन पाई रेडियस का स्क्वायर और हाइट, ठीक है, तीन से ये चार बार में कटेगा, ठीक है। सोलह सोलह का मल्टीप्लाई करोगे दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन का चार गुना करना है तो एक हज़ार चौबीस होगा। कैसे? दो सौ छप्पन का चार दो गुना करो पहले पाँच सौ बारह, फिर डबल करो एक हज़ार चौबीस, ठीक है। तो ये कैपिटल वी की वैल्यू एक हज़ार चौबीस पाई आ रही है, पाई को पाई रहने देते हम, चेंज नहीं करते। यहाँ पे एक बात ये समझने वाली थी कि अगर वॉल्यूम में चेंज, ठीक है ना, वॉल्यूम में चेंज स्मॉल we और कैपिटल वी का रेशियो जो है यहाँ पे आप देख सकते हो, स्मॉल we कितना है छत्तीस पाई गुणते बारह, ठीक है, छत्तीस पाई गुणते बारह, और आपका जो कैपिटल भी है एक हज़ार चौबीस पाई है, ठीक है। रेशियो में पाई से पाई कटेगा, ठीक है, बाकी सारा कटाएंगे तो यहाँ पे आएगा सत्ताईस और यहाँ पे आएगा चौंसठ, ठीक है। स्मॉल भी और कैपिटल we में सत्ताईस और चौंसठ का है। अगर आयतन में, ठीक है, अगर आयतन में सत्ताईस और चौंसठ का रेशियो है तो इसके साइड, कोई भी साइड की बात कर लेते हैं, चाहे वो हाइट हो या रेडियस हो या कुछ भी, आपकी स्लेंट हाइट हो, ठीक है ना, स्मॉल एल कैपिटल एल, तो इसमें जो रेशियो होता है इसका क्यूब रूट होता है। क्यूब रूट क्या होगा, तीन रेशियो चार, ठीक है। ये चार क्या है, कैपिटल कैपिटल एच है, ठीक है ना। और लेकिन आपके यहाँ पे स्टार्टिंग में मैंने कैपिटल एच की वैल्यू यहाँ पे आप देख सकते हो क्या निकाला हुआ है, बारह। तो चार की वैल्यू अगर बारह है तो तीन की वैल्यू कितनी होगी, नौ, ठीक है। मतलब स्मॉल कोन की जो हाइट है वो नौ होगी, ठीक है। आज आते हैं अब फिगर पे, ठीक है। यहाँ पे फिगर में देख लीजिएगा पूरी हाइट, ये पूरी हाइट बारह थी, ये ऊपर तक नौ हो गई तो नीचे के लिए ती, तीन बचा, ठीक है। यही आपका वाटर लेवल होगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं दिखा देता हूँ, ये हमारा वाटर लेवल होगा तीन, ठीक है। तो ये इसका आंसर है। I think आपको ये लॉजिक समझ में आया होगा। ये वाली बात समझने की थी कि अगर वॉल्यूम में वॉल्यूम में सत्ताईस और चौंसठ का अगर रेशियो है तो इसके किसी भी साइड, चाहे हाइट की बात करें, चाहे रेडियस की बात करें, चाहे स्लैंट हाइट की बात करें, क्यूब रूट हो जाता है, ठीक है ना, क्यूब रूट हो जाता है। अगर हम सरफेस एरिया की बात करें तो हम क्यूब रूट निकालने के बाद यहाँ से स्क्वायर कर लेते हैं, ठीक है, ऐसा ये लॉजिक चलता है। चलो I think ये आपको समझ में आया होगा। अगर आपका भी डाउट है तो आप भी पूछ सकते हो। Thank you.